नमस्कार मैं पंकर सिंग्टा और स्वागत आप सभी का TSR डिजिटल टीवी में आप देख रहे हैं TSR की सिरीज देभूमी दर्शन TSR देभूमी दर्शन में हम आपको दर्शन करवाते हैं हिमाचल के मंदिरों के जितने भी हिमाचल के अंदर देभूमी है क्योंकि हिमाचल में इतने मंदिर है हिमाचल को देभूमी के नाम से ही जाना जाता है तो जितने भी हिमाचल के अंदर मंदिर है और जो पवित्र स्थान है वहाँ के दर्शन इस सीरीज के माध्यम से मापको करवाते है और इसी सीरीज में आज हम रामलोक मंदिर पहुँचे है यहाँ पर रामलोक और नागलोक की स्थापना की गई है आप बहुत लोगों ने आप मेंसे मंदिर को रामलोक मंदिर के नाम से सुना होगा लेकिन आपको बता दे आपकी जानकारी के लिए कि यहाँ पर रामलोक के साथ नागलोक की भी स्थापना की गई है ये मंदिर चैल जाते हुए साधूपुल से थोड़ा सा ही दूर है साधूपुल के बिल्कुल साथ में ही ये मंदिर पड़ता है यहां से अगर आप कभी भी कंडा घार चैल की और निकलते हैं तो ये मंदिर आपको ऱस्ते में मिल जायेगा मंदिर की construction अभी चल रही है कुछी सालों पहले मंदिर को बनाना शुरू किया गया था मंदिर का निर्मान शुरू किया गया था और बहुत ही कम समय के अंदर करीबन 18 से 20 महीनों के अंदर इस मंदिर को बना दिया गया था यानि बहुत कम समय के अंदर दो साल से कम समय के अंदर और अभी भी आप देख सकते हैं कि मंदिर का जो construction है वो चल रहा है तो अभी ज़्यादा बात चितना करते हुए आपको सीधा ले जाते हैं मंदिर में और मंदिर के दर्शन आपको करवाते हैं तो चलिए अभी आपको सबसे पहले तो मंदिर में लेके चलते हैं उसके बाद हम आपको यहाँ पर जो बाबाजी है उनसे भी मिलवाएंगे और उनसे भी बाचीत करेंगे और जानी की कोशिश करेंगी कि मंदिर को कब बनाया गया है और क्या-क्या मंदिर में जो कौन से लोग के निर्वान किये गए है तो आएए चलते हैं सबसे पहले मंदिर के दर्शन आम लोग कर लेते हैं तो आएए चलते हैं रामलोग मंदिर सोलन के साधुपुल के पास थे मंदिर का शीला नियास 15 अप्रेल 2015 को किया गया था मंदिर में रामलोक के साथ नागलोक का निर्मान भी किया गया है मंदिर में श्री राम के साथ साथ माकाली, राधाकृष्ण, भगवान शिव, मापारवती और सभी देवी देवताओं के दर्शन कर सकते हैं मंदिर का निर्मान बहुत ही कम समय के अंदर किया गया है मंदिर को किले के रूप में बनाया गया है पहले रामलोक और नागलोक की स्थापना किसी और स्थान पर की जानी थी लेकिन कुछ कारणों की वजह से वहां नहीं बन पाया और ये सोभाग्य हिमाचल को प्राप्त हुआ वर्तमान समय में मंदिर निर्माना धीन है मंदिर को बहुत सुन्दर ढंग से बनाया जा रहा है तो इस समय हम लोग रामलोक मंदिर में हैं जैसा कि हमने आपको बताया साधुपुल के पास ये मंदिर है और मंदिर की बनावट की अगर बात करें तो एक किले की तरह ये मंदिर दिखता है आप जब भी आए तो यहां मंदिर में दर्शन करने आ सकते हैं और यहां इस समय हम मौजूद हैं मंदिर में बाबाजी के साथ में और इनसे हम बाचित करेंगे और जानेंगे कि मंदिर का निर्मान कब हुआ मंदिर को कब बनाया गया और बाबाजी कब से यहां पर मंदिर में अपनी सेवा कर रहे हैं मंदिर में तो आईए बाबाजी से बात करते हैं बाबाजी सबसे पहले तो प्रणाम का स्वागत है टीसा डिजिटल टीवी में तो सबसे पहले तो हम जानना चाहेंगे मंदिर के बारे में कि मंदिर कितने समय से कब मंदिर का निर्मान हुआ था यहां पर कब बनाया गया था इस मंदिर का सिलान्यास 15 अप्रेल 2015 को हुआ और मंदिर का निर्मान 2016 से सुरू किया गया और 15 अप्रेल 2016 और उसके बाद इस मंदिर का निर्मान हुआ और बहुती कम समय में 18 मेने में इस मंदिर का निर्मान पुर्ण हुआ है तो बहुत ही कम समय के अंदर मंदिर का निर्बान पूरा किया गया है तो बाबाजी आप शुरू से ही इस मंदिर में सेवा करें जी तो जैसा कि आपने अभी जाना बहुत ही कम समय के अंदर 2015 से लेकर ये मंदिर बना है और अब इस समय बन के त्यार हो चुका है अभी भी देख सकते हैं काम चल रहा है लेकिन मंदिर बना हुआ है अभी भी तो भबजी एक और सवाल है हमारा आप से कि रामलोक मंदिर के साथ-साथ यहां पर नाग लोक भी लिखा है तो उससे क्या विप्राय है जो ये सृष्टी है इस पूरी चौदर ब्रह्मान में साथ लोक हैं तो सबसे नीचे स्री नाग लोक है और सबसे उपर स्री राम लोक है बीच में पांच लोक अस्थापित हैं तो स्री नाग लोक की अस्थापना के द्वारा कोई भी मनिस जब तक नाग लोक में नाग देपता की पूजा नहीं करते और खास करके पिर्थ भी माता ज इसका हमारे उपर रिन भी है, पिर्थवी रिन है, उनका रिन चुकाने के लिए, और काल सर्फ दोस को मिटाने के लिए, और पित्री दोस मिटाने के लिए, जो हमारे पूरबजों का हमारे उपकार होता है, उनका रिन चुकाने के लिए, इस नागलोग का निर्मान किया जा है इस नागलोग की अस्थापना आज से पहले हिमाचल से पहले तराभन को रियास्थ केरल में कर रहे थे बना रहे थे लेकिन वो नहीं बना पाए अब यह जहां पर पदमناब स्वामी टेंपल है बास्तम में वो यह नागलोग बनने जा रहा लेकिन वहा किसी कारण अबस नहीं हो पाया तो भो हिमाचल परदेश को गारब प्राप्त होने जा रहा है यहाँ पर आकर् Singh के यहाँ पर नाग का जोड़ा चड़ा करके हर परानी और दूद चड़ा करके नाग देबता को और नाग माता की पूजा करके यहाँ पर काल सर्फ दोस पितरी दोस से मनुस्यों को चुटकारा मिलेगा और मौक्ष प्राप करने में उनको साहता मिलेगी इसलिए नाग लोग की अस्थापना की जा रही है बाबाजी आप दर्शकु को क्या संदेश देना चाहेंगे हमारे टिसर डिजिटल टीवी के माध्यम से इस मंदिर का निर्मान बिस्ट में धरम की अस्थापना के लिए किया गया है बिस्ट का हर प्रानी इस पूरे बिस्ट को राम में देखे और सभी प्रानी राम नाम ले इसलिए इस राम लोक का निर्मान किया जा रहा है इस राम लोक से नसिफ सुरे वंस की पता का फहराएगी इस पूरी संसार में जिस तरह से ये भगवान सुर्य आकास को दो बार भगवा रंग से रंगता है उसी तरह ये पूरा संसार राम में होगा और युगो युगो तक राम नाम का संदेश लेकर के स्री राम लोक से संसार का हर प्रानी जाएगा और ये हिमाचल प्रदेश का और हमारे भारत बरस का और पुरे बिश्व का एक सान होगा और एक धरम के लिए, जो धरम की मंजिल होती है, हर मनुस्य को धरम को धारन करना चाहिए, और जब इनसान धरम को धारन करता है, तभी उसके अंदर राम जी विराजमान होते हैं, और ये बास्तम में इस मंदिर का निर्मान हर प्रानी को सुख और समरिद्धी प्रदान करने क लिए 84 लाख जीवों को किया गया है और सभी जो भी इस मंदिर में भगवान स्री राम के चर्णों के दर्सन करेंगे वो मौक्ष के अधिकारी हो जाएंगे और जब वो राम नाम का नित अस्मरन करेंगे तो फिर उनको मौक्ष प्राप्त हो बाबाजी बहुत बहुत धन्यवाद आपका हमारे डिजिटल टीवी के माध्यम से सब को संदेश देने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद बाबाजी हमारे डिजिटल टीवी से बात करने के देता है